तो हम अपने छट पे हर प्रकार के पौधे लगाते हैं चाहे वो फूल के हो या फिर मेडिशनल प्लांट हो सबजी हो या फिर यह देखिए सारे कपाश वगरा है चेरी वगरा हर तरह के पौधे हमारे छट पे मिलते हैं बेल वाली सबजी हलो फ्रेंट स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल माई आरगे निक ग्रीन गार्डेन में वीडियो फशन्द आएगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा यदि छट पे हम कुछ पौधे लगाते हैं तो उनमें सब्जियों को कुछ ऐसी सब्जियां होती हैं जिने हमें अपने टैरिस पे जरूर लगाना चाहिए बालकनी में भी आप लगा सकते हैं जो की बहुत ही इजली हो भी जाता है और मार्केट में बहुत ही केमिकल वाली ह होती है तो सबसे जादा मैं जरूरी सब्जी आपको बताऊंगी जो की आपको जरूर लगाना चाहिए तो चलिए हम क्या-क्या लगाएंगे यह आपको दिखा दें सारा चीज हम लगाने का तरीका आपको नहीं बताएंगे सिर्फ सब्जी गिनादरें क्योंकि बहुत भूरी होता है घर में लगाना पालक और यहां पालक हमें क्यों लगाना चाहिए मैं आपको रिजन भी बता दरें नहीं पालक मार्केट में हमेशा मिलता आल टाइम मिलता है और आपको हर दो तीन महीने में एक बार पालग जरू ग्रोग कर देना चाहिए बरसात को छोड़ करके इससे क्या होता है कि इसके पत्ती को तो आप हटा नहीं सकते हैं इसमें बहुत सारे केमिकल होते हैं जो मार्केट में मिलते हैं तो आप इसे कहीं भी इजली ग्रोग कर सकते हैं मैं अभी आपको इसको ग्रोग करने का तरीका बता दे रहें बहुत ही आसानी से हो जाता है यह है सोया जो पालक शोया होता है ओ है यह है सरसो इसे भी आप आसानी से इस तरह के ग्रोग में लगा सकते हैं और यह है प्याज प्याज जो हरा प्या जो कि हमें भीगा करके लगाना पड़ता है तो हम पहले से ही भीगाए हुए हैं इसका हम अलग से भी वीडियो देंगे आपको आप वीडियो पर बने रहे हैं चैनल से जुड़े रहेगा देख लिजेगा यह है मूली इधर आईए यह देखिए है लहसुन जो कि बहुत ही इ है और देखिए और पालक हम हम अल्टरनेट बहुत सारे पालक हमेशा एक दो महिने के अंतराल में लगाते रहे हैं पत्ता गोभी है यह टमाटर है दोनों देशी है हाइब्रिट है और यह जो है बीन्स है देखिए और एक गाजर है यह चुकंदर है इस तरह कि सारी सबजिया आप आसानी से अपने टैरीश पर लगा सकती है और इसका मैं आपको जो है दिखा दे रहे हूं कैसे लगाना क्योंकि यह सारे सबजिया जो सलाद में आप यूज करते हैं तो बहुत सारे के वह थोड़े थोड़े बरतन में ही सबसान होगा वहां यह सब आसानी से मिल जाता है कुछ मैं देखे चुट्टा मंगा लेती हूं जैसे 10 रुपे का बीज है और यह सब 20 रुपे का आता है तो आप आसानी से ले सकते हैं सब मिल जाएगा और घर का धनिया यदि आप लगाएंगे तो अच्छे से नहीं जर्म मेथी यह जो कामन पर डे की यूज की सब्जी इसे आप जरूर लगाएं तो देखे इसमें से कुछ सब्जियां तो आप डायरिक्ट लगा सकते हैं आपको इसका बीज नहीं डालना पड़ता है और कुछ का बीज डालना पड़ता है जैसे यह देखे गोभी वगरा और टम हाइब्रिट और देशी जैसा कि मैं आपको दिखाई हूं तो देखी यह मैं पहचान के लिए डंडा लगा दी हूं तो दोनों बारी बारी इसमें से दोनों हम इस प्रकार के ग्रोबैगों में लगाएंगे यह जो है बरतन हम तयार कर दिया है और यह गोभी है यह फूल ग चुके हैं और इसमें हम नीचे थोड़े से पत्ते डालें जैसा कि मैं आप सभी लोगों को बताती हूं कि बहुत ज्यादा मिट्टी मैं नहीं डालती इसलिए अच्छे रिजल्ट मिलते हैं और उपर से यह मिट्टी और सड़ी हुई गोबर की खाद मैं पहले से डाल करके इसको तयार करके रखी हूं तो यह काम आप भी कर सकते हैं दो चार दिन पहले इसको आपको तयार कर लेना है क्योंकि इससे तो मिट्टी काफी अच्छी भुरभुरी हो जाती है और मिट्टी अच्छे से सेट हो जाती उसके बाद आपको करना क्या इस तरह से ऐसे मिला दे जिससे कि ऐसे ऊच्छे से हो सिजांगे तो जादा आपको गहरा बरतन आपको रहा बरतन तो इस तरह का फैला तो खैना payoud तो इस तरह से देखिए हम दोनों टब अपना तयार कर दिये इस तरह से अब हम यह बीज लगाएंगे तो यह पालक और सोया हम एक ही में मिक्स कर दे रहे हैं सोया पालक एक ही में रता तो बहुत अच्छी सबजी होती है जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं और जब अलग से भी निकालना होगा तो आसानी से निकल जाएगा तो यह दो हम अगर दो में लगा देंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट हमको पूरे ठंडी मिलेंगे और फिर जब दुबारा जब यह थोड़ा सा फलने के कगार पे होगा तो फिर हम दुबारा लगा देंगे तो इस तरह से आपको इस तरह से इसको छीट देना है ज्यादा घना आपको नहीं लगाना है बस आपको ध्याने रहे कि हर जगम बीज इस तरह से लग जाए बहुत ही आसानी आपको इसको भीगाना भी नहीं है सिर्फ ऐसे ही लगा देना है इस तरह से अब आप चाहें तो इस पर थोड़ा सा उपर से बर्मी कमपोश्ट भी का लेयर लगा सकते हैं लेकिन यह देखिए हम इसी तरह की मिट्टी से इसको बर्मी कमपोश्ट मिली हुई मिट्टी है और हम कवर कर दे रहे हैं बस ता कि इसक महीना होता है अक्टूबर इस समय यदि आप लगाएंगे हलका सा पीछे एक महीने में आपका बिल्कुल खाने लाइक 20-25 दिन में तयार हो जाएगा तो महीना भर के अंदर ही तो इस तरह से हम इसमें भी जो बचा हुआ पालक है लगा दे रहे हैं अब इसमें हलका सा पान बिल्कुल नहीं सुखने देना है इसमें इस समय पे कोई भी फंगी साइड आपको नहीं डालना है न तो हल्दी डालना है न तो किसी भी प्रकार का कोई चीड़े नहीं लगते हैं तो चुकंदर और गाजर के लिए आपको कम से कम आठ से 10 इंच गहरा बरतन लेना है उसमे देखिये अब हम इसमें सबसे पहले आपको चुकंदर लगाने का तरीका बता देते हैं तो मिट्टी आपको कैसी लेनी है बनाने है मिट्टी आपको बिल्कुल भूर्भरी बनानी है जिसमें खाद बर्मी कंपोश्ट चाह सड़ी हुई गोबर की खाद बराबर मात्रामे म चुकंदर थोड़ा मोटा मोटा होता है और इस तरह से ऐसे लाइन देखिए ऐसे हम बना दिये हैं तो इसमें ऐसे जगह जगह ही बीज आपको डाल देना है यह बिल्कुल पालक जैसे इसका बीज होता है और अगर एक दोठो पास पास भी गिर जाएगा तो कोई दिक्कत नह हैं आप घर में लगाईए पत्ते वाली सबजी आप घर में जरूर लगाईए उससे इसमें जो है जो भी तो बहुत जादा इसमें नहीं आ पाएगा और फिर हम दूसरे इस तरह के छोटे ग्रो बैग में भी लगा देंगे अब फिर अब हमको इसको कवर कर देना है इस तर देना है और तो देखे वस इतना ही बीज लेना है एक बरतन के लिए तो यह देखी बिल्कुल सोया जैसे ही है जैसे सौफ होता है उस तरह का होता है तो इस तरह से आपको इसको इस तरह से डाल देना है घना ही हो जाएगा तो बाद में आप उसको निकाल दीजेगा जितना इसकी भी मिट्टी बिल्कुल आपको भुरबुरी रखनी है और पानी भी आपको मिट्टी सूखने न पाई एर निकल जाएगा आराम से जब निकल जाएगा तो जो घणा रहेगा उसे आपको हटा देना है थोड़ी थोड़ी दूर पर रहेगा तो अच्छा लंबे में असानी से हो जाएगा अब हम आपको लासुन लगाने का तरीका बता दे रहे तो देखिए इस तरह से अच्छे गाठ आपको लेने हैं मोटे साइज के थोड़ा बढ़ियां लासुन रहे मरा हुआ नहों और इस तरह का मोटा-मोटा जवा लेना है और छिलका उलका इसका ब लहसुन ले लेना है और ये जो मोटा वाला भाग है इसे इस तरह से नीचे दबाना है और ये नुकीला वाला उपर बस आपको कुछ ने करना है इस तरह से ऐसे ही आपको दबा देना है अहर लहसुन के बीच में दो इंच का जो है गैफ होना चाहिए इस तरह से तो इस तरह स हम जब इन सभी सब्जियों को लगाना आपको दिखाएंगे तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा तो मैं आपको बता दे रहे हूँ तो जैसे पालक लगाए थे उसी तरह से सरसो मेथी और मूली सब ऐसे ही लगाना है और इसका भी हम बीज डालेंगे प्याज का और बींस क बीज डालेंगे लासुन आपको बता ही दिये चना जो है हम लगाएंगे चना भी थोड़ा सा हम लगाते हैं और इसको देखिए पहले से ही भीगा दिये थे दो दिनों से और अंकुर भी निकल गया तो इसको हम इसी तरह से करके और हलकी सी मिट्टी से इसको कभर कर देंग यह वीडियो काफी लंबा हो जाएगा इसमें थोड़ा सा और यूनिक चीज मिलाना है धन्या थोड़ा लेट से जर्मिनेट होता है तो आप वीडियो पे बने रहेगा चैनल से जुड़े रहेगा आपको धन्या लगाने का ऐसा तरीका बताऊंगे कि बहुत ही आसानी से आ दिनिया का लुपत उठा पाएंगे तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए जानकारी के साथ जुड़े रहेगा हमसे देखते रहेगा हमारे चैनल को पसंद आया होगा तो लाइक किये बिना नहीं जाईएगा थेंक्स फारोचिंग